चतुर्थ परिच्छेद। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। तस्मै श्रीगुरवे नमः। मास्टर का तिरस्कार और उनका अहंकार चूर्णकरण। श्री ramakrishna मास्टर के प्रति, तुम्हारा विवाह हो गया क्या? मास्टर, जी हाँ। श्री ramakrishna सिहर कर, ओ रे रामलाल, अरे इसने तो विवाह कर डाला। मास्टर घोरतर अपराधी की न्यायी अवाक हुए अवनत मस्तक चुप किए बैठे रहे। सोचने लगे, विवाह करना क्या इतना बड़ा दोष है? ठाकुर ने फिर और पूछा, क्या तुम्हारे बच्चे हुए हैं? मास्टर की छाती धक धक करती है, डर डर के बोले, जी हाँ, बच्चे हुए हैं। ठाकुर फिर और आक्षेप करते हुए कहते हैं, अरे बच्चे भी हो गए हैं। तिरस्कृत होकर वे स्तब्ध हो गए। उनका अहंकार चूर्ण होने लगा। कुछ क्षण पश्चात ठाकुर श्री ramakrishna फिर और कृपा दृष्टि करके सस्नेह कहने लगे, देखो तुम्हारा लक्षण अच्छा था। मैं मस्तक, चक्षु आदि देखने से पहचान सकता हूँ। अच्छा, तुम्हारी पत्नी कैसी है? विद्याशक्ति है या अविद्याशक्ति? ज्ञान किसे कहते हैं? प्रतिमा पूजा। मास्टर, जी भली है, किंतु अज्ञान है। श्री ramakrishna विरक्त होकर, और तुम ज्ञानी? ज्ञान किसे कहते हैं और अज्ञान किसे कहते हैं, वे अब तक भी जानते नहीं हैं। अब तक इतना ही जानते हैं कि लिखना पढ़ना सीख लेना और पुस्तक पढ़ सकना ही ज्ञान होता है। यह भ्रम पीछे दूर हुआ था जब सुना कि ईश्वर को जानने का नाम है ज्ञान, ईश्वर को न जानने का नाम ही है अज्ञान। ठाकुर ने कहा, तुम क्या ज्ञानी? मास्टर के अहंकार को फिर और विशेष आघात लगा। श्री ramakrishna, अच्छा, तुम्हारा साकार पर विश्वास है कि निराकार पर? मास्टर अवाक होकर स्वगत, साकार पर विश्वास रहने पर क्या फिर निराकार पर भी विश्वास होता है? ईश्वर निराकार है, ऐसा विश्वास रहने पर ईश्वर साकार है, फिर ऐसा विश्वास क्या हो सकता है? विरुद्ध अवस्थाएं दोनों ही क्या सत्य हो सकती है? सफेद वस्तु दूध क्या फिर काला हो सकता है?
मास्टर, जी निराकार, मुझे तो यही अच्छा लगता है। श्री ramakrishna, सो तो अच्छा है, किसी एक पर विश्वास रहने से ही हुआ। निराकार पर विश्वास वह तो अच्छा ही है। तो भी फिर ऐसी बुद्धि न करो कि यह ही केवल सत्य है और सब मिथ्या। यही जानो कि निराकार भी सत्य है और साकार भी सत्य। तुम्हारा जो भी विश्वास है उसको ही पकड़े रहो। दोनों ही सत्य है। यह बात बार बार सुनकर मास्टर अवाक हो गए। यह बात तो उनकी पोथीगत विद्या में नहीं है। उनका अहंकार तीसरी बार चूर्ण होने लगा, किंतु तब तक भी संपूर्ण नहीं हुआ था। तभी फिर और थोड़ा सा तर्क करने के लिए अग्रसर हुए। मास्टर जी, वे साकार है, यह विश्वास तो चलो जैसे भी हो भी गया, किंतु मिट्टी की प्रतिमा तो वे नहीं है। श्री ramakrishna, मिट्टी की क्यों भाई, चिन्मयी प्रतिमा। मास्टर चिन्मयी प्रतिमा समझ नहीं सके। कहा, अच्छा, जो मिट्टी की मूर्ति की पूजा करते हैं उन्हें तो समझा देना उचित है कि मिट्टी की मूर्ति ईश्वर नहीं है और मूर्ति के सामने ईश्वर को उद्देश्य करके पूजा करो, मिट्टी को पूजना उचित नहीं। श्री ramakrishna विरक्त होकर, तुम कलकत्ता के लोगों का यही एक है, केवल लेक्चर देना और समझा देना। अपने को कौन समझाए, यह निश्चय नहीं। तुम कौन हो समझाने वाले? जिनका जगत है वे समझाएंगे। उन्होंने इस जगत को रचा है। चंद्र, सूर्य, ऋतु, मनुष्य, जीव जंतु बनाए हैं। जीव जंतुओं के आहार का उपाय पालन करने के लिए माँ बाप बनाए हैं। माँ बाप का स्नेह बनाया है। वे ही समझाएंगे। उन्होंने इतना किया है, फिर यह उपाय नहीं करेंगे? यदि समझाना आवश्यक होगा तो वे ही समझा देंगे। वे तो अंतर्यामी है। यदि वैसी मिट्टी की मूर्ति की पूजा करने में कुछ भूल रहती है तो वे क्या जानते नहीं कि उन्हें ही पुकारा जा रहा है? वे उसी पूजा से ही संतुष्ट होते हैं। उसके लिए तुम्हारे सिर में व्यथा क्यों? तुम वही चेष्टा करो जिससे कि तुम्हें स्वयं ज्ञान हो, भक्ति हो। इस बार अहंकार शायद पूरी तरह चूर्ण हो गया। वे विचार करने लगे, ये जो कह रहे हैं वही तो ठीक, मुझे समझाने जाने की क्या आवश्यकता है? मैंने क्या ईश्वर को जान लिया है? ना ही मेरी उनके ऊपर भक्ति हुई है। आपनी श्रुते स्थान पाए ना, शंकरा के डाके। अपने लेटने को तो स्थान नहीं मिला, शंकर को पुकारना। जानना नहीं, सुनना नहीं, दूसरों को समझाने के लिए चल पड़ना बड़ी ही लज्जा की बात है और हीन बुद्धि का कार्य है।
यह क्या गणित है अथवा इतिहास या साहित्य कि अन्य को समझाएंगे? यह तो है ईश्वर तत्व। ये जो जो बातें कह रहे हैं मन में खूब लग रही हैं। ठाकुर के साथ उनका यही प्रथम और अंतिम तर्क। श्री ramakrishna, तुम मिट्टी की प्रतिमा की पूजा का कह रहे थे। यदि मिट्टी की होती है तो उस पूजा का भी प्रयोजन है। नाना प्रकार की पूजाओं का आयोजन ईश्वर ने ही किया है। जिनका जगत है उन्होंने ही समस्त बनाया है, अधिकारी भेद से। जिसके पेट जो सहन होता है, माँ उसी प्रकार के भोजन का बंदोबस्त करती है। एक माँ के पांच बच्चे हैं। घर में मछली आई है। माँ मछली के नाना प्रकार के व्यंजन तैयार करती है। जिसके पेट को जो सही है, किसी के लिए मछली का पुलाव, किसी के लिए मछली का अंबल अर्थात खट्टा, मछली की चड़चड़ी अर्थात भुजिया, तली हुई मछली सब बनाती है। जो भी जिसको पसंद हो, जो भी जिसके पेट को सहन हो। समझ गए? मास्टर, जी हाँ।